गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, इस क्लास के तहत क्लास इलेवेंथ के विद्यार्थी आज फर्स्ट लेसन पोएम का परिचय प्राप्त करें। ठीक है, इसको समझें, इसमें क्या दिया गया है, आपके एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाएगा, इसको आप लोग समझें और तैयार करें। देखिए, चैप्टर का नाम लिखा गया है A Photograph. अब Photograph सब लोग जानते हो, ठीक है, कि मतलब हर व्यक्ति की एक मतलब क्या होती है, हॉबी होती है, मतलब शौक होता है, वो फॉन्ड ऑफ करता है, मतलब रुचि रखता है किसमें, अपनी फ़ोटो खिंचवाने में, फ़ोटो खिंचवा करके उसका एल्बम तैयार करके रखने में सब इंटरेस्ट लेते हैं। जैसे आप लोग भी अभी स्कूल लाइफ में हैं तो हर क्लास में आपका लास्ट समय में एक ग्रुप फ़ोटो होती है, तो उस ग्रुप फ़ोटो को आप अपनी याददाश्त के लिए रखते हैं कि हम भी इस समय इस क्लास में थे। तो यहाँ पर इसी फो-, Photograph के बारे में दिया गया है, जो पोएटेस हैं, पोएटेस मतलब कवयित्री, जिनका नाम है Shirley टॉल-, Toulson. और Shirley Toulson क्या है, पोएटेस हैं, मतलब कवयित्री हैं। उन्होंने एक Photograph का इतना अच्छा मतलब क्या किया, डिस्क्रिप्शन किया, जिसका चित्रण कह सकते हैं, उन्होंने किया। और जो Photograph किसकी है, उनकी मदर की है। और उनकी मदर की फ़ोटो कब की है, मतलब जब अब यहाँ पर पोएटेस कह सकते हैं, और पोएटेस बड़ी हो गई थी और उसके पहले मतलब जो थर्टी, उनके मैरिज के थर्टी इयर्स पहले की। और अब पोएटेस कब लिखती है, जब उसकी मदर क्या हो चुकी होती है, मतलब वो डाइड हो चुकी होती है, मर चुकी होती है। तो उस Photograph को देख करके अपनी माँ के द्वारा की गई बातों का जिक्र इस पोएट मतलब पोएम में पोएटेस करती हैं, कवित्री करती हैं। तो यहाँ आप लोगों को जैसे हिंदी में आप लोग थोड़ा सा पोएट के बारे में पढ़ते हैं, मतलब जैसे कि कहते हैं आप लोग जीवनी पढ़ते हैं ना, मतलब जीवन परिचय पढ़ते हैं लेखक का, कवि का, तो वैसे थोड़ा सा अब यहाँ आप लोग सीख मतलब सीखिए इसके बारे में कि कौन है Shirley Toulson. लिखा गया the poet Shirley Toulson was born on May twenty May nineteen twenty four in England. बीस मई उन्नीस सौ चौबीस को इंग्लैंड में पैदा हुए थे। She wrote this poem to give tribute to her mother. Tribute मतलब जानते हैं श्रद्धांजलि होती है, मतलब किसी को सम्मान देना भी ट्रिब्यूट कहलाता है। तो यहाँ अपनी माँ के श्रद्धांजलि के लिए लिखा उन्होंने। She was a poet. अब देखिए यहाँ पर पोएटेस नहीं लिखा गया, जबकि कवित्री का पोएटेस लिखा जाता है। पोएट, टीचर, अध्यापक थी, एजुकेशनल जर्नलिस्ट मतलब शिक्षित मतलब शैक्षिक पत्रकार कह सकते हैं, एंड एडिटर मतलब संपादक, as well as the author of many books, जैसे कि बहुत कविताओं के लेखक, मत, बहुत किताबों के लेखक, लेखिका भी थी। She published her first book in 1960, 1960 में इनकी पहली किताब पब्लिश हुई। She remains active in various social activities, मतलब विविध जो सामाजिक क्रियाकलाप थे उसमें एक्टिव भी थी। Celtic Christianity influenced her greatly, मतलब जो सेल्टिक क्रिश्चियनिटी मतलब ईसाईपन जिसको कह सकते हैं, उसने इन्हें बहुत प्रभावित किया। That most of her major works like Celtic Alternative and Celtic Air were on that topic, मतलब दो टॉपिक पर इन्होंने लिखा है जो क्या है, Celtic Alternative and Celtic Air पर। अब आप लोगों ने यहाँ पर Shirley Toulson के बारे में पढ़ लिया, जिनका जन्म 22 मई 1924 को हुआ था। पत्रकार थी, शिक्षक थी, ठीक, और संपादक थी। यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा पोएम के बारे में पढ़ लेते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए पोएम के बारे में, it is the central idea of the poem और थीम ऑफ the poem जो आपकी स्टार्टिंग में दी रहती है, और इसी को आपसे पूछा जाता है सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए। चार मतलब 4 मार्क्स का आपका सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए आती है। अब पोएम लिखने के लिए इंटर में नहीं आएगा, तो सभी विद्यार्थी ध्यान रखें कि पोएम की अच्छे से सेंट्रल आइडिया तैयार करें। ये जो अबाउट the poem दिया गया इसको पढ़ें, उसके बाद फिर अपने, अ, वर्डों में सेंट्रल आइडिया लिखने की कोशिश करें। जैसे लिखा गया, she has written the poem about 3 different stages, मतलब 3 विभिन्न स्टेजों की पर इन्होंने क्या किया, कविता को लिखा है, पोएम को लिखा है। जैसे आप लोगों को ने पढ़ा होगा सेवन एजेस विलियम शेक्सपियर की, तो उसमें 7 अवस्थाओं का जिक्र किया गया, इसमें 3 स्टेज का जिक्र किया गया। कितने का? 3 स्टेज का। The poem is a tribute to her mother. अब कहा गया कि उनकी माँ के लिए श्रद्धांजलि थी कवित्री के। The poem speaks about the old memories through a snapshot. अब फिर snapshot is the synonym of photograph, तो Photograph की सिनोनिम क्या है? स्नैपशॉट है। और यहाँ पर जो कविता है जो बताती है, स्पीक करती, बोलती है the old memories, पुरानी याददाश्त को थ्रू अ स्नैपशॉट, एक Photograph के माध्यम से। The picture memorise the past incident of her mother's life, उनकी माँ के जो प्राचीन पहले का जीवन था, अतीत का जीवन था, उसे याद दिलाती है। Which makes her डिसकंटेंट, डिसकंटेंटेड मतलब जो उनको क्या कर देता है, उदास कर देता है, इन ग्रीफ कर देता है, सारों में कर देता है। She remembers the words of her mother, वह अपनी माँ के शब्दों को याद करती हैं। मतलब क्या याद करती हैं, यहाँ लर्न करना नहीं है, रिमेंबर करना, मतलब याद करती हैं अबाउट the picture, तस्वीर का। As the mother has died now, और जैसे कि अब माँ क्या हो चुकी हैं, मर चुकी हैं, लेकिन माँ ने जब उस पिक्चर को दिखा करके राइटर से मतलब पोएटेस से बात की थी, उन शब्दों को याद करती हैं। She tries to recover from the unfallible loss of her life, और वह प्राप्त करने की कोशिश करती है। कौन? पोएटेस। क्या? From the unfallible loss of her life, मतलब जीवन का वह क्षण जो क्या हो चुका है, मतलब बीत चुका है, गुजर चुका है, उसे पुनः प्राप्त करने की कोशिश करती हैं। कौन? Shirley Toulson. अब देखिए, अब हम लोग फर्स्ट स्टेंजा की बात करते हैं। ओके, तो फर्स्ट स्टेंजा आपको पढ़ाने चल रहे हैं, आप लोग पढ़िएगा। स्टेंजा फर्स्ट स्टेंजा देखिए, जैसे पैराग्राफ, आप पैराग्राफ का सिनोनिम भी लिख सकते हैं स्टेंजा को, जो कि स्टेंजा हम पोएम के लिए यूज करते हैं, पैराग्राफ किसके लिए? एसे के लिए, मतलब जो प्रोज सेक्शन होता है उसमें हम पैराग्राफ की बात करते हैं। यहाँ पर लिखा गया, the cardboard shows me how it was even the two girls cousins went paddling, each one holding one of my mother's hands, and see the big girls come 12 years or so. All three stood still to smile through their hairs at the uncle with the camera. A sweet face, my mother's, that was before I born was, and the sea, which appears to have changed less, was their terrible transit feet. अब देखिए लिखा गया है टेरिबल ट्रांजिट मतलब होता है पेरिशिंग। पेरिशिंग का मतलब क्या होता है? नश्वर, जो नष्ट होने वाला है, ठीक है। ट्रांजिट मतलब नश्वर। ओके, अब देखिए यहाँ पर हम लोग स्टेंजा का अर्थ समझते हैं। The cardboard, cardboard मतलब Photograph जिसमें, अ, फ्रेम में लगाया जाता है, that's called. Shows मी, मुझे दिखाता है how it was, कि यह कैसे था, मतलब वो सीन बताते हैं Photograph वाले कि यह कैसे थी। ओके, अब आप लोग भी सोच लीजिए, कहीं पर आप फोटो लेते हैं तो उस समय की आपको याद आ जाती है, कब की, जबकि वो फोटो होती है।
When the two girls girl cousins went paddling, जब दो कजिन्स मतलब जानते हैं आप लोग, भतीजे हो भतीजियाँ होती हैं, यहाँ पर गर्ल्स कजिन्स लिखा है, इसका मतलब क्या, भतीजियाँ। वेंट पैडलिंग, पैडलिंग आप लोग साइकिल की पैडलिंग करते हैं ना, तो यहाँ पर क्या है, वो वेंट पैडलिंग मतलब समुद्र के अंदर जाती हैं ऐसे, मतलब जहाँ पर शैलोज वाटर होता है वहाँ पर पैर पटकते हुए आगे जाना क्या कहलाता है, पैडलिंग कहलाता है। तो दोनों लड़कियाँ, और वो क्या थी, भतीजी थी, वो क्या कर रही थी, पैडलिंग कर रही थी, मतलब पानी में छपछपा रही थी। Each one holding one of my mother's hands, उसमें से प्रत्येक मतलब पहली गर्ल और दूसरी गर्ल एक एक हाथ, मतलब एक दायां और एक बायां हाथ पकड़े हुए थी। And she the big girl, और वह जो बड़ी लड़की थी, वह कौन, अपनी माँ को कहती है, वो जो बड़ी लड़की थी, कौन लड़की, उनकी माँ, सम ट्वेल्व ईयर्स are so, लगभग बारह साल की थी अथवा इतना ही थी। ऑल थ्री स्टूड स्टिल, और तीनों स्थिर खड़ी थी। To smile through their hairs, कहाँ से, मुस्कुराते हुए, किससे, अपने बालों से होकर के, मतलब उनके बाल बिखरे हुए थे और उसी के अंदर वो लोग क्या कर रही थी, मुस्कुराते हुए वो फोटो खींची गई थी। कि मतलब दो लड़कियाँ पानी छपछपा रही थी, बीच में उनकी माँ थी, माँ की उम्र बारह साल लगभग थी, और वो दोनों के मतलब दोनों लड़कियाँ उनके हाथ पकड़े हुई थी, दोनों वहाँ पर खड़े होके क्या हो रही थी, मुस्करा रही थी। At the uncle with the camera, और किसके ऊपर मुस्करा रही थी, वो चाचा के ऊपर, और चाचा क्या लिए हुए थे, कैमरा लिए हुए थे। A sweet face my mother's that was before I was born, और एक सुंदर सा चेहरा जो किसका था, मेरी माँ का, बिफोर I was born, मेरे पैदा होने से पहले। एंड द सी, और जो समुद्र है, which appears to have changed less, जो बहुत कम बदला हुआ प्रतीत हो रहा था। एंड द सी मतलब वह समुद्र, which appears to have changed less, जिसमें नाम मात्र का परिवर्तन दिख रहा था। Was their terrible transit feet, जो उनके नश्वर पद चिन्हों को मतलब क्या कर दिया था, धो दिया था। मतलब समुद्र का पानी आया और उनके पैर को टच करके कहाँ चला गया, पीछे चला गया। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट स्टैंजा हुआ, the cardboard show me how it was when the two girls cousins went paddling, each one holding One of my mother's hands and she the big girl some 12 years or so. All three stood still to smile through their hairs at the uncle with the camera, a sweet face my mother's that was before I was born, and the sea, which appears to have changed less, was their terrible transit feat. Okay, ये आपका फर्स्ट स्टेंजा था। ये देखिए यहाँ पर वर्ड मीनिंग है, वर्ड मीनिंग आप लोग नोट कर लेंगे, आपकी बुक में भी दिया गया होगा। अब हम लोग चलते हैं कहाँ पर, सेकंड पेज पर चलते हैं। देखिए मतलब सेकंड स्टेंजा जो आपका है उसको आप लोग पढ़ेंगे। ओके, देखिए लिखा गया है सम ट्वेंटी थर्टी इयर्स लेटर, मतलब उसके लगभग, मतलब कुछ 20 या 30 साल बाद, 12 के 20-30 साल बाद मतलब क्या, कितना, 30 या 32 साल। She had laughed at the snapshot. अब देखिए पर्यायवाची पूछेंगे Photograph की तो क्या होगा, स्नैपशॉट। वह हँसी किस पर, उस फोटो को देखकर, उस फोटो को देखकर वो क्या होती है, हंसती है। कौन, मदर, किसकी, Shirley Toulson की। सी बेटी एंड डॉली। अब देखिए देखती हैं किसको, बेटी और डॉली, मतलब दो गर्ल कजिन थी, उनका नाम क्या था, एक का बेटी था और एक का डॉली था। शी हैड से, उन्होंने कहा, क्या कहा, मतलब सी डिड से लिख कह सकते हैं यहां पर, या हैड पढ़ सकते हैं। And look how they dressed us for the beach, देखो ठीक कि समुद्र के किनारे जाने के लिए उन दोनों ने कैसे हमें क्या किया, तैयार किया। The sea holiday was her past, और ये जो समुद्र के किनारे जो छुट्टियां बिताने वाला था ये बीता हुआ समय था, मतलब अतीत की बात थी। Mine is her laughter, mine is her laughter, और यहां पर मेरे लिए उनकी हंसी क्या थी, अतीत की थी। उनके लिए वो फोटो अतीत की थी और मेरे लिए वो हंसी अतीत की थी, जब उन्होंने मुझसे क्या किया था, बात किया था। समझ में आया? आगे कह रहा है both ray with the laboured easy of loss, both मतलब दोनों। अब यहां पर थोड़ा सा क्या कर रही हैं, व्यंग बोल रही हैं, मतलब व्यंग करते हुए कह रही हैं कि ये परिश्रम करना मतलब मुझे प्राप्त करने के किसके बराबर है, मतलब परिश्रम के बराबर है। इसका मतलब यहाँ पर कह रहा है कि दोनों ही अतीत में हुई हानि से क्षुब्ध थी और संघर्षरत रह करके उबरने के लिए व्यंग्यात्मक रूप से प्रयास कर रही थी। मतलब कि जो उनका समय बीत गया था उस पर पश्चाताप कर रही थी और उस पश्चाताप के माध्यम से बीते हुए समय को भुलाने की कोशिश कर रही थी या उसे प्राप्त करने की कोशिश कर रही थी। अब यहाँ पर हम लोग थर्ड स्टेंजा पर चलते हैं। देखिए लिखा गया है, now she had been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstances there is nothing to say at all. It's silence, silence. देखिए सर्कमस्टेंसेस मतलब सिचुएशन, परिस्थितियां होती हैं। एट ऑल मतलब इन एनी वे। इसके बाद साइलेंस मतलब शांति होती है, मौन जिसको बोलता है, कंप्लीट एब्सेंस ऑफ साउंड, ठीक। फिर साइलेंसेस मतलब होता है मेक साइलेंट, मतलब शांत कर देना। अब यहाँ पर अर्थ समझिए। अब वह मर चुकी थी, कौन? लेखिका की माँ। देखिए तीन लोग, डॉली का जिक्र किया गया था और किसका, मतलब बेटी का जिक्र किया गया था, उसके अंकल थे, उसकी मदर, इतने लोग फोटो में थे। आया समझ में? और लेखिका उस समय मतलब पैदा ही नहीं हुई थी। कौन? Shirley Toulson, इसलिए वो फोटो में नहीं थी। तथा उनको मरे लगभग उतने ही वर्ष हुए थे जितना कि क्या, जितने की वर्ष वह लड़की जिंदा रही थी, ठीक। और इस परिस्थिति में कहने के लिए कुछ भी बाकी नहीं है, ठीक। उसको नीरवता विश्रांति पैदा कर रही है, मतलब विश्रांति पैदा कर रही है, साइलेंस पैदा कर रही है, इसको समझ लीजिएगा। एज that girl slept, मतलब उनको मरे हुए उतना हो गया था जितना वो लड़की जिंदा थी। And of this circumstances there is nothing to say, कुछ कहने के लिए नहीं बचा हुआ था। At all at silence, silence मतलब पूरी तरह से वहाँ निरस्ता थी और क्या थी, शांति थी। तो अब आप लोगों को इसके बारे में पढ़ना है। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया दो वर्ड आपको दिया गया है, एक पैडलिंग दिया गया है, एक ट्रांजिट दिया गया है। दोनों का मतलब समझ लीजिएगा। ट्रांजिट का होता है परमानेंट, अगर एंटानिम करेंगे, ठीक है। एक नश्वर होता है ठीक, मतलब एक इमॉर्टल होता है, एक मॉर्टल होता है, तो ट्रांजिट का मतलब क्या हो गया? मॉर्टल। ठीक, इसके बाद पैडलिंग, पैडलिंग मतलब आपको बताए थे, इसको समझ लीजिएगा, मतलब छिछले पानी में नंगे पैर चलना, मतलब पानी में छपछपी करना, ये दो वर्ड दिया गया है, तो इसको आप लोग पढ़ेंगे। और यहाँ पर आप इस चैप्टर को क्या करेंगे? रिवाइज करेंगे। Okay, thank you for this class.